नमस्कार, एक बार फिर से आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है Pariksha World के यूट्यूब चैनल में। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बायोलॉजी यानी कि जीव विज्ञान के बेहतरीन प्रश्नों को कवर करने वाले हैं। यह जो वीडियो है आपके RRB NTPC 2024 की परीक्षा के लिए बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण है। तो जीव विज्ञान के जो भी इम्पोर्टेंट प्रश्न बन सकते हैं, जो आपके एनटीपीसी की परीक्षा के लिए महत्वपूर्ण हो सकते हैं, उनको आज से हम पढ़ना स्टार्ट करेंगे। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। पहला प्रश्न आपके स्क्रीन पर है, एक वयस्क मानव शरीर में जल का लगभग कितना प्रतिशत होता है? बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण प्रश्न है। तो एक जो वयस्क मानव का शरीर होता है उसमें कितना प्रतिशत जल होता है? तो लगभग जो है पैंसठ प्रतिशत, यानी कि ऑप्शन आपका सी यहाँ पे बिल्कुल सही हो जाएगा, पैंसठ प्रतिशत। तो इसके बारे में आपको याद रखना है। अगला प्रश्न आपके स्क्रीन पर है, मानव शरीर में किस तत्व का प्रतिशत सबसे ज़्यादा होता है? मानव शरीर यानी कि हमारा जो शरीर होता है, हमारे शरीर में किस तत्व का प्रतिशत सबसे ज़्यादा होता है? तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑक्सीजन, यानी कि ऑप्शन आपका बी यहाँ पे बिल्कुल सही हो जाएगा, ऑक्सीजन। अगला प्रश्न आपके स्क्रीन पर है, मानव के शरीर की सबसे छोटी हड्डी कौन सी है? मनुष्य के शरीर की सबसे छोटी हड्डी कौन सी है? तो स्टेपिज, यह जो स्टेपिज हड्डी होती है यह कान की हड्डी होती है। किसकी होती है? तो यह कान की हड्डी होती है और यह मानव शरीर की सबसे छोटी हड्डी भी होती है। तो इसके बारे में आप याद रखिएगा। वहीं जो फीमर है, फीमर यह जांघ की हड्डी होती है और यह मानव शरीर की सबसे लंबी हड्डी मानी जाती है। तो इसके बारे में आपको याद रखना है। तो मनुष्य के शरीर की सबसे छोटी हड्डी कौन सी हो जाएगी? स्टेपिज, जो कि कान की होती है, और सबसे बड़ी कौन सी हो जाएगी? फीमर, जो कि जांघ की हड्डी होती है। विटामिन सी का यहाँ पे सर्वोत्तम स्रोत कौन सा है, आपसे पूछा गया है। तो दिए गए ऑप्शंस में से विटामिन सी का जो सर्वोत्तम स्रोत है यह हो जाएगा आपका आंवला, यानी कि ऑप्शन आपका ए यहाँ पे बिल्कुल सही हो जाएगा, आंवला। यह जो विटामिन सी है, विटामिन सी का रासायनिक नाम क्या होता है? कई बार एग्जाम में यह भी पूछ लिया जाता है रासायनिक नाम, तो आप याद कर लीजिएगा एस्कॉर्बिक एसिड, एस्कॉर्बिक। तो इसका जो रासायनिक नाम होता है एस्कॉर्बिक एसिड होता है विटामिन सी का। तो इसके बारे में आप याद रखिएगा। विटामिन सी की कमी से जो है मनुष्य के शरीर में कौन सा रोग हो जाता है? तो स्कर्वी नामक जो बीमारी होती है, स्कर्वी नामक जो रोग होता है यह इसकी कमी से होता है। तो ये फैक्ट भी आप याद रखिएगा। तथा यह जो विटामिन सी है यह जल में घुलनशील विटामिन की कैटेगरी में आता है। आपको पता होगा जो विटामिन होते हैं ये दो प्रकार के होते हैं, एक जल में घुलनशील होते हैं और एक आपके वसा में घुलनशील होते हैं। तो जो जल में घुलनशील विटामिन होते हैं कौन-कौन से होते हैं? तो विटामिन बी और सी, आप याद कर लीजिएगा, विटामिन बी और सी ये आपके जल में घुलनशील होते हैं।
तो इनको आप याद कर लीजिएगा। वहीं एक विटामिन होता है जो वसा में घुलनशील होता है, तो वसा में घुलनशील विटामिन आपके कौन कौन से हो जाएंगे? तो विटामिन ए हो जाएगा, विटामिन डी हो जाएगा, विटामिन ई हो जाएगा और विटामिन के हो जाएगा। तो ए डी ई के ये आपके वसा में घुलनशील विटामिन होते हैं और विटामिन बी सी आपके जल में घुलनशील विटामिन होते हैं। तो इनके बारे में आप याद रखिएगा। अगला प्रश्न आपके स्क्रीन पर है, निम्नलिखित में से किसे आत्महत्या की थैली कहा जाता है? तो सुसाइडल बैग यानी कि आत्महत्या की जो थैली है हम किसे कहते हैं? लाइसोसोम को, यानी कि ऑप्शन आपका डी यहाँ पे बिल्कुल सही हो जाएगा। अगला प्रश्न आपके स्क्रीन पर है, मनुष्य के शरीर में पसलियों के कितने जोड़े होते हैं? हमारा जो शरीर होता है उसमें पसलियों के कितने जोड़े होते हैं? तो बारह जोड़े पसलियाँ होती हैं, यानी कि ऑप्शन आपका यहाँ पे जो बी है बिल्कुल सही हो जाएगा, बारह जोड़ी। अगला प्रश्न आपके स्क्रीन पर है, हीमोफीलिया रोग से ग्रस्त व्यक्ति में क्या देखने को मिलता है? उसमें खून की कमी हो जाती है, खून का बहना बंद नहीं होता है, रक्त नहीं बनता है, या उपर्युक्त सभी। तो आप याद रखिएगा, जो भी व्यक्ति हीमोफीलिया रोग से ग्रसित होता है उस व्यक्ति में अक्सर देखने को मिलता है कि उस व्यक्ति के शरीर में जो रक्त का थक्का है, ब्लड का क्लॉटिंग है, वह नहीं हो पाता है, जिस कारण से उसको अगर चोट कभी लगती है, कभी घाव लगता है, तो जो रक्त होता है, जो खून होता है, वह बहना बंद नहीं होता है, तो खून जो है लगातार बहता रहता है। तो इसमें राइट आंसर क्या हो जाएगा? खून का बहना बंद नहीं होता है अगर कोई व्यक्ति हीमोफीलिया से पीड़ित है, ग्रसित है तो, तो ऑप्शन आपका बी यहाँ पे बिल्कुल सही हो जाएगा। वहीं विश्व हीमोफीलिया दिवस कब मनाया जाता है? तो आप याद रखिएगा सत्रह अप्रैल के दिन जो है वर्ल्ड हीमोफीलिया डे मनाया जाता है। तो इसके बारे में आप याद रखिएगा सत्रह अप्रैल को। शल्य क्रिया में आर्थ्रोप्लास्टी क्या होता है? आर्थ्रोप्लास्टी का मतलब क्या होता है? तो कुल्हे के जोड़ का जो प्रतिस्थापन होता है उसी को हम आर्थ्रोप्लास्टी कहते हैं। तो इसके बारे में आप याद रखिएगा, कुल्हे के जोड़ के प्रतिस्थापन को जो है हम आर्थ्रोप्लास्टी के नाम से जानते हैं। अगला प्रश्न आपके स्क्रीन पर है, <clears throat> पृथ्वी पर सबसे पुराना जीव कौन सा है? तो दिए गए ऑप्शंस में से पृथ्वी पर सबसे पुराना जीव हो जाएगा नील हरित शैवाल, यानी कि ऑप्शन आपका ए यहाँ पे बिल्कुल सही हो जाएगा, नील हरित शैवाल। विटीकल्चर के अंतर्गत जो है किसका उत्पादन किया जाता है? विटीकल्चर की यहाँ पे बात हो रही है, तो विटीकल्चर के अंतर्गत जो है अंगूर का उत्पादन होता है। आप याद देखिएगा अंगूर का, यानी कि ग्रेप्स का जो उत्पादन है यह विटीकल्चर के अंतर्गत होता है। तो इसके बारे में आप याद रखिएगा, ऑप्शन आपका डी यहाँ पे बिल्कुल सही हो जाएगा। अगला प्रश्न आपके स्क्रीन पर है, मानव शरीर में पाचन का अधिकांश भाग जो है किस अंग में संपन्न होता है?
इंपॉर्टेंट प्रश्न है। तो हमारे शरीर में पाचन का जो अधिकांश भाग है या छोटी आंत में, आप याद देखिएगा हमारी जो छोटी आंत है उसी में जो है पाचन का जो अधिकांश भाग है वह संपन्न होता है। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? छोटी आंत, यानी कि ऑप्शन आपका सी यहाँ पे बिल्कुल सही हो जाएगा। ऊँट का जो कुबड़ होता है, आप याद देखे होंगे ऊँट के शरीर के ऊपर एक कुबड़ बना होता है, तो वह कुबड़ किसका बना होता है आपसे पूछा गया है। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? वह जो कुबड़ होता है वो वसा का बना होता है, यानी कि ऑप्शन आपका यहाँ पे जो ए है बिल्कुल सही होता है, वह कुबड़ जो है वसीय होता है। तो ऑप्शन ए आपका यहाँ पे सही है, इसके बारे में आपको याद रखना है। अगला प्रश्न आपके स्क्रीन पर है, मनुष्य के जीवन काल में कितने दांत जो है दूसरी बार विकसित होते हैं? इंपॉर्टेंट प्रश्न है। मनुष्य के जीवन काल में कितने दांत जो है दूसरी बार विकसित होते हैं? तो 20 दांत, यानी कि ऑप्शन आपका यहाँ पे जो सी है बिल्कुल सही हो जाएगा, 20 दांत जो है दूसरी बार विकसित होते हैं। निम्नलिखित में से कोशिका का यातायात प्रबंधक ट्रैफिक कंट्रोलर किसे कहा जाता है? यहाँ पे कोशिका का यातायात प्रबंधक यानी कि ट्रैफिक कंट्रोलर हम किसे कहते हैं? तो गोल्जी काय को, यानी कि ऑप्शन आपका बी यहाँ पे बिल्कुल सही हो जाएगा, गोल्जी काय को। अगला प्रश्न आपके स्क्रीन पर है, मानव शरीर की सबसे मजबूत मांसपेशियाँ कहाँ पाई जाती हैं? तो मनुष्य के शरीर की जो सबसे मजबूत मांसपेशियाँ होती हैं वह कौन सी होती हैं? तो जबड़े की जो मांसपेशियाँ होती है मनुष्य के शरीर की सबसे महत्वपूर्ण सबसे मजबूत मांसपेशियाँ मानी जाती हैं, यानी कि ऑप्शन आपका यहाँ पे डी जो है बिल्कुल सही हो जाएगा, जबड़े की। जीव विज्ञान शब्द का सर्वप्रथम बार प्रयोग किसने किया था? जीव विज्ञान शब्द का सर्वप्रथम प्रयोग किसके द्वारा किया गया था? तो लैमार्क और ट्रेविरेनस के द्वारा, यानी कि ऑप्शन आपका यहाँ पे जो बी है बिल्कुल सही हो जाएगा, लैमार्क और ट्रेविरेनस ने जो है सर्वप्रथम बार जीव विज्ञान शब्द का प्रयोग किया था। ऑप्शन बी आपका यहाँ पे सही दिया गया है। अगला प्रश्न आपके स्क्रीन पर है, पेसमेकर का क्या कार्य होता है? <coughs> तो जो पेसमेकर होता है इसका कार्य क्या होता है? दिल की धड़कन को प्रारंभ करना, यानी कि ऑप्शन आपका यहाँ पे डी जो है बिल्कुल सही हो जाएगा। पाचन क्रिया में प्रोटीन निम्नलिखित में से किस पदार्थ में बदल जाता है? हमारे पाचन क्रिया में जो प्रोटीन होता है जाकर किसमें बदल जाता है? तो आप याद देखिएगा प्रोटीन का जो परिवर्तन है यह एमिनो एसिड में हो जाता है, यानी कि ऑप्शन आपका बी यहाँ पे बिल्कुल सही हो जाएगा। पाचन क्रिया में जो प्रोटीन होता है वह एमिनो एसिड में कन्वर्ट हो जाता है, बदल जाता है, यानी कि ऑप्शन आपका बी यहाँ पे सही हो जाएगा। उन्नीसवां प्रश्न आपके स्क्रीन पर है, लार जो है, जो हमारा सलाइवा होता है, जो हमारा लार होता है, यह निम्न में से किसके पाचन में सहयोग करता है?
तो लार जो है स्टार्च के पाचन में सहयोग करता है, मदद करता है, यानी कि ऑप्शन आपका ए यहाँ पे सही दिया गया है। एंजाइम मूलतः क्या होते हैं? तो आप याद देखिएगा जो एंजाइम होते हैं ये मूलतः प्रोटीन होते हैं, यानी कि ऑप्शन आपका ए यहाँ पे बिल्कुल सही हो जाएगा। एंजाइम क्या होते हैं? तो यह मूलतः एक प्रोटीन होते हैं। इक्कीसवां प्रश्न आपके स्क्रीन पर है, सबसे छोटी जो है पादप कोशिका कौन सी होती है? दिए गए ऑप्शन में से आपको बताना है कि सबसे छोटी पादप कोशिका कौन सी है। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? माइकोप्लाज्मा, यानी कि ऑप्शन आपका सी यहाँ पे बिल्कुल सही हो जाएगा। सबसे छोटी पादप कोशिका आपकी हो जाएगी माइकोप्लाज्मा की। मनुष्य के शरीर की कोशिकाओं में पाए जाने वाले गुणसूत्रों की संख्या यहाँ पूछी गई है कितनी होती है। मनुष्य के शरीर में जो है कितने जोड़े गुणसूत्र पाए जाते हैं? तो ये जो है तेईस जोड़े, यानी कि टोटल जो है गुणसूत्रों की संख्या यहाँ पे छियालीस होती है, यानी कि आप यहाँ पे तेईस जोड़े मान लीजिए, तेईस जोड़ा है तो तेईस का दुगना आपका हो जाएगा छियालीस। तो अगर टोटल पूछ ले कि मनुष्य के शरीर में कितने गुणसूत्र पाए जाते हैं तो टोटल आपका छियालीस आंसर हो जाएगा। अगर आपसे एग्जाम में पूछ ले कि गुणसूत्रों की जोड़ों की संख्या कितनी, तो अगर जोड़ पूछ ले गुणसूत्रों का जोड़ कितना होता है मनुष्य के शरीर में, तो तेईस जोड़े जो है मनुष्य के शरीर में गुणसूत्र होते हैं। तो पुरुष और महिला में जो है बाईस जोड़े तो समान होते हैं। इन तेईस जोड़ों में से पुरुष और महिलाओं में बाईस जोड़े जो है समान होते हैं, लेकिन जो तेईसवां जोड़ा होता है, आप याद देखिएगा, तेईसवां जो जोड़ा होता है यह लिंग निर्धारण गुणसूत्र कहा जाता है। आप याद देखिएगा, इसी के चलते जो है लिंग का निर्धारण होता है तेईसवें जोड़े के चलते। तो इसके बारे में आप याद देखिएगा। तो मनुष्य के शरीर का जो तेईसवां जोड़ा होता है, अगर हम स्त्रियों की बात करें, महिलाओं की बात करें, तो महिलाओं में महिलाओं में तेईसवां जोड़ा आपका एक्स एक्स होता है, और पुरुषों की बात करें तो पुरुषों का जो तेईसवां जोड़ा होता है वह एक्स वाई होता है, और इसी तेईसवें जोड़े को ही हम लिंग निर्धारण गुणसूत्र भी कहते हैं। तो ये फैक्ट आप याद रखिएगा। वहीं बाईस तक गुणसूत्रों की जो संख्या होती है बाईस जोड़े तक यह मनु पुरुष और महिलाओं में समान होती है, लेकिन जो तेईसवां गुणा जो गुणसूत्र होता है वो अलग अलग होता है। तो ये फैक्ट आपको याद रखना है। अगला प्रश्न आपके स्क्रीन पर है, रक्त का शुद्धिकरण कहाँ पर होता है? तो आप याद देखिएगा गुर्दा यानी कि किडनी के द्वारा जो है रक्त का शुद्धिकरण किया जाता है, यानी कि ऑप्शन आपका ए यहाँ पे बिल्कुल सही हो जाएगा। मानव शरीर में पित्त का उत्पादन कौन सा अंग करता है? <clears throat> तो पित्त का उत्पादन कौन सा अंग करता है? तो लीवर यानी कि यकृत के द्वारा जो है पित्त का उत्पादन किया जाता है। तो ऑप्शन आपका यहाँ पे जो ए है बिल्कुल सही हो जाएगा, यकृत के द्वारा यानी कि लीवर के द्वारा। अगला प्रश्न आपके स्क्रीन पर है, रेशम उद्योग को हम क्या कहते हैं?
तो रेशम उद्योग को जो है सेरीकल्चर कहा जाता है, यानी कि ऑप्शन आपका ए यहाँ पे बिल्कुल सही दिया गया है, सेरीकल्चर। निम्नलिखित जंतुओं में से किसमें जो है तीन प्रकोष्ठ वाला हृदय पाया जाता है? आपको बताना है कि तीन प्रकोष्ठ वाला जो हृदय होता है निम्नलिखित में से किसमें देखने को मिलेगा? तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? मेढक में, यानी कि ऑप्शन आपका डी यहाँ पे बिल्कुल सही हो जाएगा। तीन प्रकोष्ठ वाला जो हृदय है मेढक में देखने को मिलेगा, यानी कि ऑप्शन आपका डी यहाँ पे हंड्रेड परसेंट सही है। सत्ताईसवां प्रश्न आपके स्क्रीन पर है, कत्था किससे प्राप्त होता है? आपको बताना है जो कत्था होता है वह किससे प्राप्त होता है। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? एकेसिया पौधे की लकड़ी से। ऑप्शन आपका यहाँ पे जो डी दिया, ऑप्शन आपका जो बी दिया गया यहाँ पे बिल्कुल सही हो जाएगा, एकेसिया पौधे की लकड़ी से। मानव शरीर की जो ग्रंथि होती है जिसको हम मास्टर ग्रंथि कहते हैं, यह कौन सी होती है? यानी कि किस ग्रंथि को जो है हम मास्टर ग्रंथि के नाम से जानते हैं? तो आप याद रखिएगा जो पिट्यूटरी ग्रंथि होती है, हमारे शरीर की जो पिट्यूटरी ग्लैंड होती है, इसी को हम मास्टर ग्रंथि कहते हैं, यानी कि ऑप्शन आपका यहाँ पे जो डी दिया गया है बिल्कुल सही हो जाएगा। <clears throat> उनतीसवां प्रश्न आपके स्क्रीन पर है, निम्नलिखित में से कौन सा एक स्त्रीलिंग हार्मोन होता है? आपको बताना है कि दिए गए ऑप्शंस में से कौन सा एक स्त्रीलिंग हार्मोन है। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? एस्ट्रोजन, यानी कि ऑप्शन आपका ए यहाँ पे बिल्कुल सही हो जाएगा। जो एस्ट्रोजन होता है यह स्त्रीलिंग हार्मोन होता है, तो इसके बारे में आपको याद रखना है। चलिए आप कमेंट बॉक्स में बताइएगा कि जो पुरुषों का हार्मोन होता है उसको हम क्या बोलते हैं, यानी कि पुरुष हार्मोन का क्या नाम होता है, इसका जवाब आपको कमेंट बॉक्स में देना है। आज के सेशन का लास्ट प्रश्न आपके स्क्रीन पर है, किस पोषक तत्व से हमें ऊर्जा प्राप्त नहीं होती है? दिए गए ऑप्शंस में से किसके द्वारा जो है हमारे शरीर को एनर्जी यानी कि ऊर्जा प्राप्त नहीं होती है? तो विटामिन से, यानी कि ऑप्शन आपका यहाँ पे जो सी है बिल्कुल सही हो जाएगा। विटामिनों से जो है हमारे शरीर को ऊर्जा नहीं मिलती है, तो ऑप्शन आपका सी यहाँ पे बिल्कुल सही हो जाएगा। ये जो विटामिन होते हैं ये जो है जटिल कार्बनिक यौगिक होते हैं, ये चीज़ आप याद रखिएगा। जो विटामिन होते हैं ये जटिल कार्बनिक यौगिक होते हैं जो हमारे शरीर की उपापचयी अभिक्रियाओं में जो है उत्प्रेरकों की क्रियाओं को नियंत्रित करते हैं। तो ये फैक्ट आप याद रखिएगा। इनको जो है विटामिनों को हम सहायक आहार भी कहते हैं, आप याद रखिएगा विटामिनों को जो है सहायक आहार भी कहा जाता है। तो ये फैक्ट आपसे पूछा जा सकता है, तो इसके बारे में आप याद रखिएगा। विटामिनों को जो है सहायक आहार भी कहा जाता है तथा जो विटामिन होते हैं ये कार्बनिक यौगिक होते हैं, जटिल कार्बनिक यौगिक होते हैं। ये फैक्ट भी आप याद रखिएगा। विटामिन कार्बनिक होते हैं कि अकार्बनिक होते हैं, तो आपका राइट आंसर क्या हो जाएगा? जो विटामिन होते हैं ये कार्बनिक यौगिक, जटिल कार्बनिक यौगिक होते हैं। तो ये फैक्ट भी आपको याद रखना है। कई बार एग्जाम में ये पूछा गया है कि जो विटामिन होते हैं ये अकार्बनिक होते हैं कि कार्बनिक होते हैं? तो इसको भी आपको याद रखना है कि जो विटामिन होते हैं ये कार्बनिक यौगिक होते हैं। तो इस प्रकार से आज का जो सेशन था इसमें हमने 30 बेहतरीन बायोलॉजी यानी कि जीव विज्ञान के प्रश्नों को हमने कवर किया है। आई होप यह श्रृंखला आपको पसंद आ रही होगी। तो आज के लिए बस इतना ही। Thank you, thanks for watching, thank you. नमस्कार, एक बार फिर से आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है Pariksha World के इस यूट्यूब चैनल में। दोस्तों, RRB NTPC 2024 की परीक्षा के लिए जीव विज्ञान के बेहतरीन प्रश्नों की जो हम क्लास चला रहे हैं उसका यह भाग दो है। और जीव विज्ञान के पार्ट वन में हमने बेहतरीन जीव विज्ञान के प्रश्नों को कवर करवाया था जो आपके NTPC 2024 की परीक्षा के लिए महत्वपूर्ण हो सकते हैं। बाकी के अन्य प्रश्नों को आज भाग दो में हम कवर करने वाले हैं। यह जो जीव विज्ञान की सीरीज है इम्पॉर्टेंट प्रश्नों की, आपकी आगामी रेलवे भर्ती परीक्षा जो होने वाली है उसके लिए बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण है। तो इस सीरीज़ को आपको डेली बेसिस पर फॉलो करते रहना। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं बिना किसी देरी के। पहला प्रश्न आपके स्क्रीन पर है, प्रातःकालीन धूप से हमें कौन सा विटामिन प्राप्त होता है, आपसे पूछा जा रहा है। सुबह की जो धूप होती है उससे कौन सा विटामिन मिलता है, यह चीज़ यहाँ पे पूछी गई है। बहुत ही ज़्यादा बेहतरीन प्रश्न है। तो राइट आंसर क्या होने वाला है, विटामिन डी। तो इसके बारे में आप याद रखिएगा, प्रातःकालीन धूप से जो है हमें विटामिन डी प्राप्त होता है। तो ऑप्शन आपका यहाँ पे जो ए है बिल्कुल सही हो जाएगा। एक चीज़ आप याद रखिएगा, यह जो विटामिन डी है इसका रासायनिक नाम कई बार एग्जाम में पूछ लिया जाता है। तो विटामिन डी का रासायनिक नाम क्या होता है, कैल्सीफेरोल। इसे आप याद कर लीजिएगा। विटामिन डी का जो रासायनिक नाम है वह क्या होता है, कैल्सीफेरोल। तो इसके बारे में आपको याद रखना है। कई बार विटामिनों के जो है रासायनिक नाम भी पूछे जाते हैं, तो इसके बारे में आप याद रखिएगा। तथा अगर विटामिन डी की कमी हो जाती है किसी व्यक्ति के शरीर में तो इससे दो बीमारियां होती हैं। तो एक वयस्कों में, अगर वयस्कों में विटामिन डी की कमी हो जाती है तो उसको क्या, कौन सा रोग होता है, ऑस्टियोमलेशिया। आप याद देखिएगा, अगर वयस्कों में विटामिन डी की कमी देखने को मिलती है तो उस वयस्क में ऑस्टियोमलेशिया नामक बीमारी देखने को मिलती है। वहीं बच्चों में कौन सी बीमारी होती है विटामिन डी की कमी के कारण, तो बच्चों में जो है रिकेट्स नामक बीमारी जो है होती है विटामिन डी की कमी के कारण। तो ये सारे फैक्ट आपको याद रखने हैं, डायरेक्टली यहाँ से प्रश्न एग्जाम में पूछा जाएगा आपसे, तो इसके बारे में आप याद रखिएगा। इसके बाद ऑप्शन बी की अगर हम बात करें, यहाँ पे जो विटामिन सी दिया गया है, विटामिन सी का रासायनिक नाम क्या होता है, तो विटामिन सी का रासायनिक नाम होता है एस्कॉर्बिक एसिड। तो इसके बारे में भी आप याद रखिएगा। विटामिन ए का रासायनिक नाम होता है रेटिनॉल होता है, और विटामिन के का रासायनिक नाम होता है फिलोक्विनोन। तो ये सारे रासायनिक नाम आपको याद रखने हैं जितने भी विटामिन हैं।
एक चीज़ मैं आपको और बता दूँ जो बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण है आपके आगामी एनटीपीसी की परीक्षा के लिए, कि जो विटामिन होते हैं, विटामिनों के दो प्रकार होते हैं। विटामिनों के कितने प्रकार होते हैं? तो दो प्रकार होते हैं। एक आपका विटामिन होता है वसा में घुलनशील और एक आपका विटामिन होता है जल में घुलनशील। तो वसा में जो घुलनशील विटामिन होती है कौन-कौन से होते हैं? तो आप याद रखिएगा, जो वसा में घुलनशील विटामिन होती है चार होते हैं, ए डी ई के। कौन कौन से विटामिन? तो विटामिन ए हो गया, विटामिन डी हो गया, विटामिन ई हो गया और विटामिन के हो गया। ये चार विटामिन आपके वसा में घुलनशील होते हैं। वहीं आपके जल में घुलनशील आपके दो विटामिन होते हैं, विटामिन बी व विटामिन सी, ये दोनों आपके जल में घुलनशील होते हैं। तो ये सारी चीज़ें आपको याद रखनी है। अगला प्रश्न आपके स्क्रीन पर है, मानव शरीर की सबसे बड़ी ग्रंथि कौन सी होती है? बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण प्रश्न है, एग्जाम ओरिएंटेड प्रश्न है। तो मानव शरीर की जो सबसे बड़ी ग्रंथि है वह कौन सी होती है? तो आप याद रखिएगा लीवर यानी कि यकृत, यानी कि ऑप्शन आपका सी यहाँ पे बिल्कुल सही हो जाएगा। यकृत जो है मानव शरीर की सबसे बड़ी ग्रंथि होती है। तो ये सारी चीज़ें आपको याद रखनी है। तथा जो यकृत होता है इसी के द्वारा जो है पित्त का स्रावण भी किया जाता है, यानी कि पित्त रस का जो स्रावण है वह यकृत के द्वारा ही किया जाता है। एक चीज़ और आप याद देखिएगा, जो यकृत होता है यह ग्लूकोज को ग्लाइकोजन के रूप में संचित रखता है। जो ग्लूकोज होता है, ग्लूकोज, ग्लूकोज को जो है ग्लाइकोजन के रूप में, ग्लाइकोजन के रूप में जो है जो यकृत होता है हमारा, जो लीवर होता है वह संचित रखता है। तो ये फैक्ट भी आप याद रखिए, अगर आपसे एग्जाम में पूछ लिया जाए कि जो यकृत होता है किस रूप में ग्लूकोज को संचित रखता है, तो ग्लाइकोजन के रूप में संचित रखता है। तथा जो यकृत है यह मानव शरीर की सबसे बड़ी ग्रंथि भी होती है। तो ये फैक्ट आप याद रखिएगा। तथा पित्त रस का जो स्रावण होता है वह यकृत के द्वारा ही, लीवर के द्वारा ही किया जाता है। अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर है, मछली के यकृत के तेल में किसकी प्रचुरता होती है? तो आप याद रखिएगा जो मछली का तेल होता है यह विटामिन डी का काफ़ी अच्छा स्रोत माना जाता है। तो ये फैक्ट आप याद रखिएगा किसका, तो विटामिन डी का। तो ऑप्शन आपका सी यहाँ पे बिल्कुल सही हो जाएगा, इसके बारे में आप याद रखिएगा। पित्त रस का जो स्राव होता है किस अंग के द्वारा होता है? तो मैंने आपको अभी अभी बताया है कि जो पित्त रस का स्राव होता है यह कौन करता है? लीवर, यानी कि हमारा जो यकृत होता है यह पित्त रस का स्राव करता है। तो ऑप्शन आपका ए यहाँ पे हंड्रेड परसेंट सही हो जाएगा। तथा एक चीज़ और आप याद देखिएगा, जो यकृत होता है इसके द्वारा विटामिन ए का संश्लेषण भी किया जाता है। तो ये फैक्ट भी आप याद रखिएगा, विटामिन ए का जो संश्लेषण है यह कौन करता है? तो लीवर यानी कि यकृत ही करता है। पांचवा प्रश्न आपके सामने है, बच्चों में जो बीसीजी का टीका है यह किस रोग के प्रतिरक्षण हेतु लगाया जाता है?
तो आप याद देखिएगा, बच्चों में जो बीसीजी का टीका होता है यह टीबी रोग के प्रतिरक्षण के लिए लगाया जाता है, यानी कि ऑप्शन आपका डी यहाँ पे बिल्कुल सही हो जाएगा। टीबी रोग को रोकने के लिए बच्चों में इस बीसीजी के टीके को लगाया जाता है। तो ये फैक्ट आप याद देखिएगा। कई बार एग्जाम में इस बीसीजी के टीके का फुल फॉर्म पूछा गया है, तो मैंने यहाँ पे लिखा हुआ है फुल फॉर्म, आप याद कर लीजिएगा। बैसिलस कालमेटी ग्यूरिन जो है यह इसका फुल फॉर्म है, तो ये फुल फॉर्म भी आपको पता होना चाहिए। अगला प्रश्न आपके स्क्रीन पर है, निम्नलिखित में से किसमें अधिकतम कैलोरी होती है? दिए गए चार ऑप्शंस में से आपको बताना है कि किसमें अधिकतम कैलोरी आपको प्राप्त होगी, किससे। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? फैट यानी कि वसा से जो है हमको अधिकतम कैलोरी मिलती है, यानी कि ऑप्शन आपका बी यहाँ पे बिल्कुल सही हो जाएगा। अगला प्रश्न आपके स्क्रीन पर है, मानव शरीर में कितने दांत पाए जाते हैं? कितने प्रकार के दांत यहाँ पे पूछा गया कि मानव शरीर में कितने प्रकार के दांत पाए जाते हैं। तो आप याद रखिएगा, हमारे शरीर में यानी कि मानव शरीर में जो दांत के प्रकार होते हैं ये चार होते हैं। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? चार प्रकार के जो है दांत पाए जाते हैं। तो इनके बारे में आप याद रखिएगा कौन कौन से चार प्रकार होते हैं। एक आपका कृंतक होता है, कृंतक, कृंतक को इंग्लिश में हम क्या बोलते हैं? इंसीसर। कृंतक यानी कि इंसीसर आपका हो गया। इसके बाद एक रदनक होता है, रदनक के बारे में भी आपको याद रखना, रदनक को हम कैनाइन बोलते हैं, इंग्लिश में इसको कैनाइन बोलते हैं। और आपका तीसरा होता है अग्रचवर्णक, अग्र चवर्णक ये आपका तीसरा दांत होता है। अग्र चवर्णक को इंग्लिश में हम क्या बोलते हैं? प्रीमोलर इसको बोलते हैं। और एक आपका चौथा होता है चवर्णक, चौथा आपका क्या होता है? चवर्णक होता है, इसको हम मोलर बोलते हैं। तो ये आपके चार प्रकार के दांत होते हैं। एक आपका कृंतक हो गया, कृंतक को हम इंसीसर बोलते हैं। रत्नक हो गया, रत्नक को हम कैनाइन बोलते हैं। अग्र चवर्णक को हम प्रीमोलर बोलते हैं और चवर्णक को हम मोलर बोलते हैं। तो ये चार प्रकार के दांत होते हैं, इनके बारे में आपको याद रखना है। तथा यह जो कृंतक दांत होता है यह सबसे आगे का दांत होता है, तो ये फैक्ट भी आप याद रखिएगा। सबसे आगे का जो दांत होता है इसको हम बोलते हैं कृंतक, और कृंतक का कार्य क्या होता है कि भोजन को काटना। तो ये फैक्ट आपको याद रखना है। अगला प्रश्न आपके स्क्रीन पर है, अब भोजन का जो पाचन होता है यह कहाँ से प्रारंभ होता है? इंपॉर्टेंट प्रश्न है, भोजन का जो पाचन होता है यह प्रारंभ कहाँ से होता है? तो आप याद रखिएगा जो भोजन का पाचन होता है यह मुख से प्रारंभ होता है, यानी कि ऑप्शन आपका ए यहाँ पे बिल्कुल सही हो जाएगा। अगला प्रश्न आपके स्क्रीन पर है, मानव शरीर की सबसे छोटी ग्रंथि कौन सी होती है? अभी पीछे हमने सबसे बड़ी ग्रंथि के बारे में बात की थी, लीवर। मानव शरीर की सबसे बड़ी ग्रंथि लीवर होती है। वहीं सबसे छोटी ग्रंथि आपकी हो जाएगी पीनियल ग्रंथि, यानी कि ऑप्शन आपका बी यहाँ पे बिल्कुल सही हो जाएगा। डेंगू बुखार किसके कारण फैलता है आपसे पूछा जा रहा है।
तो आप याद रखिएगा एडिज एजिप्टी नामक मादा मच्छर से, यह मादा मच्छर होती है एडिज एजिप्टी नाम की, इसी के चलते जो है डेंगू नामक बुखार होता है। तो इसके बारे में आप याद देखिएगा, ऑप्शन आपका ए यहाँ पे बिल्कुल सही हो जाएगा। अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर है, इंसुलिन का निर्माण किस अंग के द्वारा होता है? इंसुलिन के बारे में यहाँ पे बात हो रही है, इंसुलिन का निर्माण कौन करता है, किस अंग से होता है, उसको आपको बताना है। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? अग्नाशय के द्वारा जो है इंसुलिन का निर्माण किया जाता है, यानी कि ऑप्शन आपका यहाँ पे ए जो है बिल्कुल सही हो जाएगा, अग्नाशय में जो है इंसुलिन का निर्माण होता है। हड्डियों के अध्ययन को हम क्या कहते हैं? हड्डियों के अध्ययन को हम क्या कहते हैं? तो इसको हम बोलते हैं ऑस्टियोलॉजी, यानी कि ऑप्शन आपका डी यहाँ पे बिल्कुल सही हो जाएगा, ऑस्टियोलॉजी कहा जाता है हड्डियों के अध्ययन को। अगला प्रश्न आपके स्क्रीन पर है, मानव शरीर में पॉलिश किए हुए चावल के उपयोग से कौन सा रोग होता है? बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण प्रश्न है। अगर कोई भी व्यक्ति लगातार पॉलिश किया हुआ चावल ग्रहण करता है, खाता है, तो उसको कौन सी बीमारी हो सकती है, यही चीज़ यहाँ पे पूछी गई है। तो राइट आंसर क्या होने वाला है? बेरी बेरी, यानी कि ऑप्शन आपका यहाँ पे ए जो है बिल्कुल सही हो जाएगा। लगातार पॉलिश किए हुए चावल से खाने से जो है विटामिन बी वन की कमी शरीर में हो जाती है और विटामिन बी वन की कमी से मनुष्य को जो है बेरी बेरी नामक बीमारी देखने को मिलती है। तब विटामिन बी वन का रासायनिक नाम क्या होता है? तो विटामिन बी वन का रासायनिक नाम होता है थायमीन। तो इसके बारे में आप याद देखिएगा, थायमीन जो है विटामिन बी वन का रासायनिक नाम होता है। तो ये सारे फैक्ट आपको याद रखना है। खट्टे फलों में कौन सा विटामिन पाया जाता है? तो खट्टे फलों में विटामिन आपका सी देखने को मिलता है, यानी कि ऑप्शन आपका सी यहाँ पे बिल्कुल सही हो जाएगा। विटामिन सी की कमी से स्कर्वी नामक रोग होता है, तो इसके बारे में भी आप याद रख सकते हैं। तथा विटामिन सी को जो है हम एस्कॉर्बिक एसिड भी कहते हैं। इसका रासायनिक नाम क्या है विटामिन सी का? तो एस्कॉर्बिक एसिड भी है। पंद्रहवां प्रश्न आपके स्क्रीन पर है, निम्नलिखित में से किस बीमारी बीमारी का अन्य नाम जो है लॉकजा है? किस बीमारी को हम लॉकजा के नाम से भी जानते हैं? तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? टिटनेस को जो है हम लॉकजा के नाम से भी जानते हैं, यानी कि ऑप्शन आपका यहाँ पे जो बी है बिल्कुल सही हो जाएगा। टेटनस इंपॉर्टेंट है, लगातार एग्जाम में यह बीमारी पूछी गई है, तो इसके बारे में आपको याद रखना है। टिटनेस का अन्य नाम क्या है? तो लॉकजा इसको हम बोलते हैं। इसके बाद अगला प्रश्न आपके स्क्रीन पर है, फंक के द्वारा किसका आविष्कार किया गया था? फंक के द्वारा किसका आविष्कार किया गया था? तो विटामिन का, यानी कि ऑप्शन आपका ए यहाँ पे बिल्कुल सही हो जाएगा। अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर है, और नेत्रदान में आँख का कौन सा भाग दान किया जाता है? कोई भी व्यक्ति अगर नेत्रदान करता है तो उसके आँख का कौन सा हिस्सा दान किया जाता है, यह चीज़ आपसे पूछी गई है।
तो राइट आंसर क्या होने वाला है आपका? कॉर्निया, यानी कि ऑप्शन आपका सी यहाँ पे बिल्कुल सही हो जाएगा। घोंसला बनाने वाला एकमात्र सर्प कौन सा है? कौन सा सर्प जो है घोंसला बनाता है? तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? किंग कोबरा, यानी कि ऑप्शन आपका बी यहाँ पे बिल्कुल सही हो जाएगा। जो किंग कोबरा होता है यह घोंसला बनाने वाला एकमात्र सर्प की कैटेगरी में आता है, तो ऑप्शन बी आपका यहाँ पे हंड्रेड परसेंट सही हो जाएगा। उन्नीसवां प्रश्न आपके सामने है, सेब जो है हृदय रोगियों के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण होता है, तो आपको बताना है कि जो सेब होता है इसमें क्या पाया जाता है या किसका सबसे अच्छा स्रोत होता है सेब। तो आप याद रखिएगा जो सेब होता है यह पोटेशियम का सबसे अच्छा स्रोत होता है और यह जो है हृदय यानी कि हार्ट के हृदय के जो पेशेंट होते हैं, जो रोगी होते हैं, उनके लिए बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण होता है। तो ऑप्शन आपका डी यहाँ पे बिल्कुल सही हो जाएगा, पोटेशियम का। पेलाग्रा रोग जो है किस विटामिन की कमी से होता है? आपको बताना है कि जो पेलाग्रा नामक रोग होता है किस विटामिन की कमी से होता है। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? Vitamin B three. Vitamin B three की कमी से जो है पेलाग्रा नामक रोग होता है। विटामिन बी थ्री को हम नियासिन कहते हैं। इसका रासायनिक नाम क्या होता है विटामिन बी थ्री का? तो नियासिन होता है और इसकी कमी से जो है पेलाग्रा नामक बीमारी होती है। तो ये फैक्ट आप याद रख सकते हैं, इंपॉर्टेंट है। वहीं विटामिन बी टू का रासायनिक नाम क्या होता है? तो विटामिन बी टू का रासायनिक नाम होता है राइबोफ्लेविन। आप याद कर लीजिएगा, मैं यहाँ पे लिख देता हूँ राइबो, राइबोफ्लेविन जो है रासायनिक नाम होता है विटामिन बी टू का। और विटामिन बी टू की कमी से कौन सा रोग होता है? तो किलोसिस नामक बीमारी होती है विटामिन बी टू की कमी के कारण। अगला प्रश्न आपके सामने है, निम्नलिखित में से कौन सा एंजाइम जो है लार में पाया जाता है? तो लार में कौन सा एंजाइम पाया जाता है? टाइलिन। ऑप्शन आपका सी यहाँ पे हंड्रेड परसेंट सही हो जाएगा, टाइलिन। एक स्वस्थ मनुष्य का जो रक्तचाप होता है, जो ब्लड प्रेशर होता है, यह कितना होता है? तो अगर एक स्वस्थ मनुष्य है तो उसका रक्तचाप देखने को मिलेगा वन ट्वेंटी बाई एट्टी, यानी कि एक सौ बीस बटा अस्सी होता है यह रक्तचाप एक स्वस्थ मनुष्य का, यानी कि ऑप्शन आपका बी यहाँ पे हंड्रेड परसेंट सही हो जाएगा। अगला प्रश्न आपके सामने है, और कौन सी अधातु, नॉन मेटल की यहाँ पे बात हो रही है, अधातु की बात हो रही है, सामान्य वातावरण द्रव अवस्था में पाई जाती है? तो आप याद रखिएगा इस अधातु का नाम है ब्रोमीन। यह जो है सामान्य वातावरण ताप पर जो है द्रव अवस्था में पाई जाती है, यानी कि आप याद रखिएगा ब्रोमीन आपका राइट आंसर हो जाएगा। वहीं अगर यहाँ पे केवल धातु पूछा तो धातु में आपका पारा द्रव अवस्था में पाया जाता है, सामान्य ताप पर पारा जो है द्रव अवस्था मिलता। वहीं अधातु की बात करें तो अधातु में ब्रोमीन जो है सामान्य ताप पर द्रव अवस्था में पाई जाने वाली अधातु होती है। तो दोनों आपको याद रखना है, अधातु में ब्रोमीन हो जाएगा, धातु में आपका पारा हो जाएगा। अगला प्रश्न आपके सामने है, लोहे एवं इस्पात को जंग लगने से बचाने के लिए उस पर जो है निम्नलिखित में से किसकी परत चढ़ाई जाती है?
तो किसकी परत चढ़ाई जाती है? तो जस्ता की। लोहे और इस्पात को जंग से बचाने के लिए उस पर जो है जस्ता की परत चढ़ाई जाती है। तो ऑप्शन आपका ए यहाँ पे हंड्रेड परसेंट सही हो जाएगा। अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर है, निम्नलिखित में से कौन सा एक युग्म सुमेलित नहीं है? इंपॉर्टेंट है, आइए देख लेते हैं। तो एस्कॉर्बिक एसिड आपका नींबू में यानी कि खट्टे फलों में पाया जाता है, तो पहला आपका बिल्कुल सही है। जो एस्कॉर्बिक एसिड होता है या विटामिन सी को ही बोलते हैं, तो विटामिन सी आपका खट्टे फलों में मिलता है, तो खट्टा फल आपका नींबू हो जाएगा खट्टा, तो ये पहला सही है। माल्टोस माल्ट में मिलता है। एसिटिक अम्ल आपका दही में मिलता है, जो कि गलत है। एसिटिक अम्ल दही में नहीं बल्कि सिरका में मिलता है। कहाँ पर? तो सिरका में जो है आपका एसिटिक अम्ल मिलता है, तो आपका तीसरा सुमेलित नहीं था। और उसके बाद फॉर्मिक अम्ल जो है लाल चींटी में मिलता है, तो आपका चौथा भी सही है। यहाँ पे फॉर्मिक अम्ल की बात हो रही है तो फॉर्मिक अम्ल आपका लाल चींटी में मिलता है। तो ये सारे फैक्ट आपको याद रखने हैं। तो एसिटिक अम्ल यहाँ पे सुमेलित नहीं था, इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? एसिटिक अम्ल आपका सिरका में पाया जाता है। तो ये फैक्ट आप याद रखिएगा। वहीं यहाँ पे फॉर्मिक अम्ल आपका लाल चींटी में। अगला प्रश्न आपके सामने है, ऊंचाई के साथ वायुमंडलीय दाब में क्या परिवर्तन होता है, आपसे पूछा जा रहा है। जो हवा का दाब होता है, जो एयर प्रेशर होता है, वह ऊंचाई बढ़ने पर बढ़ता है, घटता है, स्थिर रहता है या उसमें कोई परिवर्तन नहीं होता है, आपसे पूछा जा रहा है। तो एक चीज़ आप याद कर लीजिएगा हमेशा के लिए कि अगर हम ऊंचाई की तरफ बढ़ते जाएंगे, जो ब्लड सॉरी जो प्रेशर होता है, जो वायुमंडलीय दाब होता है, वो घटता है। आप याद देखिएगा, ऊंचाई जैसे जैसे बढ़ेगी वैसे वैसे जो वायु का दाब होता है वह घटता जाता है। तो ये फैक्ट आपको याद रखना है, वायु का दाब जो है घटता है। तो ऑप्शन आपका बी यहाँ पे बिल्कुल सही हो जाएगा। अगला प्रश्न आपके सामने है, ऊंचाई बढ़ने के साथ साथ जो जल का बॉइलिंग पॉइंट होता है, जो क्वथनांक बिंदु होता है, उसमें क्या परिवर्तन देखने को मिलता है? वह बढ़ता है या घटता है या स्थिर रहता है? तो आप याद देखिएगा, ऊंचाई बढ़ने के साथ साथ जो जल का क्वथनांक बिंदु होता है, जो बॉइलिंग पॉइंट होता है, वह भी घटता है। तो एक चीज़ आपको नोटिस हो गई होगी कि जैसे जैसे ऊंचाई बढ़ेगी, जैसे जैसे आपकी हाइट बढ़ेगी, ऊंचाई बढ़ेगी, वैसे वैसे जो आपका जल का क्वथनांक है वह घटेगा और जो आपका वायुमंडलीय दाब है दोनों ही घटेगा। जिस कारण से जो ऊंचाई वाले एरिया होते हैं, जो पहाड़ी इलाके होते हैं, वहाँ पर जो खाना होता है देर से पकता है। इसी कारण से, क्योंकि जो पानी होता है वो कम तापमान पर ही बॉयल होने लगता है, जिस कारण से खाना वहाँ पर देरी से पकता है। वहीं आपने प्रेशर कुकर का एग्जाम्पल लिया होगा। प्रेशर कुकर में होता क्या है कि प्रेशर कुकर में वायुमंडलीय दाब बढ़ जाता है। प्रेशर कुकर में होता क्या है कि प्रेशर कुकर में वायुमंडलीय दाब बढ़ता है, तो वायुमंडलीय दाब बढ़ने के कारण जो है जल का जो क्वथनांक होता है वह भी बढ़ जाता है, जिस कारण से प्रेशर कुकर में जो है खाना बहुत जल्दी पकता है। तो ये फैक्ट आपको याद रखना। तो एक चीज़ मैं आपको फिर से बता दे रहा हूँ, वायुमंडलीय दाब अगर आपका बढ़ेगा तो क्वथनांक बिंदु भी बढ़ेगा, वायुमंडलीय दाब आपका घटेगा तो क्वथनांक बिंदु भी आपका घटेगा। तो ऊंचाई के साथ साथ आपका क्वथनांक बिंदु भी घटता है और वायुमंडलीय दाब भी घटता है। जैसे जैसे ऊंचाई बढ़ती जाएगी वैसे वैसे आपका वायुमंडलीय दाब घटता जाएगा और क्वथनांक बिंदु भी आपका घटता जाएगा ऊंचाई बढ़ने के साथ साथ। तो आई होप ये चीज़ आपको क्लियर हो गई होगी। निम्नलिखित में से किसने प्रकाश विद्युत प्रभाव की खोज की थी? प्रकाश विद्युत प्रभाव की खोज किसके द्वारा की गई थी? तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? हेनरिक रुडोल्फ हर्ट्ज के द्वारा जो है प्रकाश विद्युत प्रभाव की खोज की गई थी। तो ऑप्शन आपका ए यहाँ पे हंड्रेड परसेंट सही हो जाएगा, हेनरिक रुडोल्फ हर्ट्ज के द्वारा। उनतीसवां प्रश्न आपके सामने है, निम्नलिखित में से कौन एक कृत्रिम रेशम कहलाता है? इंपॉर्टेंट प्रश्न है, इसमें से कौन सा एक कृत्रिम रेशम है उसकी आपको पहचान करनी है। तो राइट आंसर क्या होने वाला है आपका? राइट आंसर हो जाएगा रेयान, यानी कि ऑप्शन आपका ए यहाँ पे बिल्कुल सही हो जाएगा। रेयान जो है एक कृत्रिम रेशम की कैटेगरी में आता है। अगला प्रश्न आपके स्क्रीन पर है, निम्नलिखित में से किसका उपयोग जो है ऊन, स्वेटर और शॉल बनाने में किया जाता है? यहाँ पे शॉल होगा, शॉल बनाने में किया जाता है। तो इसमें से किसका उपयोग जो है ऊन, स्वेटर और शॉल बनाने में किया जाता है? तो राइट आंसर हो जाएगा एक्रीलिक का, यानी कि ऑप्शन आपका डी यहाँ पे बिल्कुल सही हो जाएगा। जो एक्रीलिक होता है इस प्रकार से इसका शुद्ध फॉर्म होता है एक्रीलिक का। एक्रीलिक जो एक्रीलिक होता है इसका जो प्रयोग होता है ऊन बनाने में, स्वेटर बनाने में और शॉल बनाने में किया जाता है। तो ये फैक्ट आप याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट है। वहीं जो यहाँ पे टेरिलीन है, टेरिलीन, टेरिलीन किसका एग्जाम्पल है? टेरिलीन आपका एक पॉलिस्टर होता है, रेयान आपका एक कृत्रिम रेशम होता है। तो ये सारी चीज़ें भी आपको याद रखना है। रेयान आपका कृत्रिम रेशम हो जाएगा, टेरिलीन आपका एक पॉलिस्टर हो जाएगा। वहीं जो आपका एक्रीलिक है, एक्रीलिक का जो उपयोग है ऊन, स्वेटर और शॉल बनाने में किया जाता है। तो इस प्रकार से आज का जो बायोलॉजी का सेशन है एनटीपीसी की परीक्षा के लिए, उसमें हमने 30 बेहतरीन प्रश्नों को कवर किया है। आई होप यह सीरीज आपको पसंद आ रही होगी। तो आज के लिए बस इतना ही। Thank you, thanks for watching, thank you.